नमस्ते मित्रों, सभी को जय श्री राम। आज हम जानेंगे कि हिंदू में नूतन वर्ष जो आने वाला है 22 अप्रैल 22 मार्च को, वो इसलिए महान है क्योंकि इतिहास पढ़ लीजिए, जानकर दंग रह जाएँगे। चैत्र मास की शुक्ल प्रतिपदा की गुड़ी पड़वा या वर्ष प्रतिपदा के नाम से जाना जाता है और इसे युगादि भी कहा जाता है। इस दिन हिंदू नववर्ष का आरंभ होता है। गुड़ी का अर्थ है विजय पताका होता है। इसी दिन में ग्रह, वारों, मासों और संवत्सरों का प्रारंभ गणित गणितीय और खगोल शास्त्रीय संगणना के अनुसार माना जाता है। चैत्र मास की शुक्ल प्रतिपदा ब्रह्मा ब्रह्मा जी द्वारा सृष्टि निर्माण, सतयुग का प्रारंभ हुआ। भगवान श्री राम का राज अभिषेक, नवरात्र का शुभारंभ, युधिष्ठिर संवाद का आरंभ, विक्रम संवाद का प्रारंभ, स्वामी दयानंद जी द्वारा आर्य समाज की स्थापना, भगवान झूलेलाल का अवतरण दिवस, डॉक्टर हेडगेवार जी का जन्म दिवस को सृष्टि की उत्पत्ति हुई थी और इस दिन कुछ ऐसे महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटना हुई है जिसके कारण इस दिन का महत्व और भी अधिक बढ़ जाती है। आइए आपको इस दिन के इतिहास से जुड़ी घटनाएँ बताते हैं। इतिहास में इस प्रकार वर्णित चैत्र वर्ष प्रतिपदा, भगवान ब्रह्मा जी द्वारा सृष्टि का सर्जन, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी का अभिषेक, माँ दुर्गा नवरात्र व्रत का प्रारंभ प्रारंभ युगाधिक युधिष्ठिर संवत का प्रारंभ, उज्जैन सम्राट विक्रमादित्य द्वारा विक्रमी संवाद प्रारंभ, शालिवाहन शक संवत का प्रारंभ, महर्षि दयानंद जी द्वारा आर्य समाज की स्थापना दिवस, भगवान झूलेलाल का अवतरण दिवस, मत्स्य अवतार दिवस, डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार जन्म दिवस। नूतन वर्ष का प्रारंभ आनंद उल्लासमय हो, इस हेतु प्रकृति माता भी सुंदर भूमिका बना देती है। इस दिन से नया संवत्सर शुरू होता है। चैत्र ही एक ऐसा महीना है जिसे वृक्ष तथा लताएँ पल्लवित व पुष्पित होती है। शुक्ल प्रतिपदा का दिन चंद्रमा की कला का प्रथम दिवस माना जाता है। उगादि के दिन ही पंचांग तैयार होता है। महान गणितज्ञ भास्कराचार्य ने इसी दिन से सूर्योदय से सूर्यास्त तक दिन, महीने और वर्ष की गणना करते हुए पंचांग की रचना की थी।
वर्ष के साढ़े तीन मुहूर्त में गुड़ी पड़वा की गिनती होती है। इसी दिन भगवान श्री राम ने बलि के अत्याचारी शासन से प्रजा को मुक्ति दिलाई थी। नव वर्ष का प्रारंभ प्रतिपदा से ही क्यों? भारतीय नववर्ष का प्रारंभ चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से ही माना जाता है और इसी दिन से ग्रह वारों, मासों और संवत्सरों का सभी गणनाएँ और खगोलीय शास्त्रीय संगणना के अनुसार माना जाता है। आज भी जनमानस से जुड़ी यह शास्त्र सम्मत काल गणना व्यवहारिकता की कसौटी पर खड़ी उतरी है। इसे राष्ट्रीय गौरवशील परंपरा का प्रतीक माना जाता है। प्रतिपदा का यह शुभ दिन भारत राष्ट्र के गौरवशील परंपरा का प्रतीक है। ब्रह्मा पुराण के अनुसार चैत्र मास के प्रथम दिन ही ब्रह्मा ने सृष्टि रचना प्रारंभ की थी। यह भारतीय की मान्यता है, इसलिए हम चैत्र शुक्ल प्रतिपदा नववर्ष प्रारंभ मानते हैं। महाराजा विक्रमादित्य ने भारत की ही नहीं अपितु समस्त विश्व की सृष्टि की। सबसे प्राचीन काल गणना के आधार पर ही प्रतिपदा के दिन विक्रम संवत के रूप में अभिषिक्त किया। इसी दिन से मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी का राज्य अभिषेक भी हुआ था। अब ये सभी भारतीय संकल्प ले कि अंग्रेजों द्वारा चलाए गए नववर्ष एक जनवरी को मनाए जाने वाला नववर्ष ना मानकर अपना महान हिंदू धर्म नववर्ष 22 मार्च को मनाएँ। और इस दिन आप अपने घर में अवश्य ध्वजा लगाएँ या हनुमान जी का, राम जी का, जैसा भी हो, एक ध्वज अवश्य होना चाहिए। मंदिरों में एक ध्वज होना लगाना चाहिए और इस दिन धर्म कर्म करने चाहिए, सेवा करनी चाहिए और तिलक लगाना चाहिए माथे पर। तो ये सब चीज़ें याद रखें, अपने हिंदू पर्व को अवश्य याद रखें। जय श्री राम।